अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ mutton kabab recipe जो बहुत ही झटपट बनकर तैयार होते हैं। तो आप लोग इसको बकरीद ईद के टाइम पे ज़रूर ट्राई करें। ये बहुत ही आसानी से बनकर तैयार होने वाली recipe और बहुत ही Crispy recipe है। आइए अब हम अपनी recipe शुरू करते हैं। हमने यहाँ पे पाव किलो इतना Keema लिए हैं कबाब बनाने के लिए। इसके अंदर हम डाल देंगे Dhanya jeera कुटा हुआ। हम यहाँ पर बारीक चॉप किया हुआ कांदा डालेंगे। इसका हमने अच्छे से पानी निकाल लिए हैं। फिर हम डाल देंगे नमक टेस्ट के हिसाब से। एक चम्मच भरकर हम इसमें डाल देंगे Chilli flakes. एक चम्मच इतना डाल देंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। इसमें हम डाल देंगे काली मिरी Powder. इसमें हम डाल देंगे Kotmir. एक Kotmir मैंने धो कर ली हूँ, इसलिए थोड़ी चिपचिपी सी है। हम इसमें डाल देंगे बाजरी का आटा। अब बाजरी के आटे के जगह पे बेसन आटा भी यूज़ कर सकते हैं मैं, लेकिन यहाँ पे बाजरी का आटा इस्तेमाल कर रही हूँ। जवारी का भी आटा इस्तेमाल कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर दो चम्मच इतना बाजरी का आटा ली हूँ। अब इसको हम अच्छे से हाथों की मदद से इसको मिक्स कर लेंगे। हमने यहाँ पे सारा Keema अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। अब इसमें हम डाल देंगे नींबू। नींबू का रस डाल देंगे। इसके साथ बीन्स भी गिर गए इसमें। निकाल लेती हूँ मैं इसको। अभी इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम डाल देंगे एक चम्मच इतना हरी मिर्ची का पेस्ट। मैं हरी मिर्ची डालना भूल गई थी, इसके लिए मैं अभी डाल रही हूँ। अब इसको हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। हमने यहाँ पे कीमे में अच्छे से मिर्ची को मिक्स कर लिए हैं। अभी हम छोटे-छोटे कबाब बनाना स्टार्ट कर लेंगे। हमें ज़्यादा बड़े नहीं बनाना है, बस इतनी साइज़ के। आप जैसा चाहे वैसे शेप बना सकते हैं। मैं इतने ही छोटे बना रही हूँ। सारे इसी तरीके से बना लूँगी। हमारे सारे कबाब बनकर तैयार हो चुके हैं। अब इसको हम तल देंगे। यहाँ पे तेल गरम हो चुका है, इसमें हम डाल देंगे कबाब। अब इसको हम पलट लेंगे। इसको हम निकाल लेंगे और सारे इसी तरीके से तल लेंगे। हम हमारी recipe बनकर तैयार हो चुकी है। आपको हमारी recipe कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताएं। लाइक करें, शेयर करें, subscribe करें। दुआ में याद रखें। अगली वीडियो में फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़।